Hello and welcome to RLR Excel Network. मैं हूं आपका दोस्त और आज की इस अमेजिंग और यूनिक वीडियो के अंदर मैं आपको सिखाने वाला हूं कि कैसे आप एक्सेल के अंदर Auto Filter का यूज़ करना सीख सकते हैं। जी हाँ, Auto Filter एक बहुत ही यूनिक तरीका होता है, बहुत इंस्टेंट तरीका होता है आपके डेटा को फिल्टर करने का। बहुत ही खूबसूरत, खाली आप एक बटन दबाएंगे और आपका डेटा जिस तरीके से भी आप फिल्टर करना चाहते हैं वो आप फिल्टर कर सकते हैं। कैसे करते हैं चलिए मैं आपको सिखाता हूं। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो ज़रूर कर लें, क्योंकि आज और आज की बाद जो आने वाली वीडियोस हैं मेरी वो बहुत ही यूनिक और बहुत ही एडवांस और बहुत ही ट्रिकी होने वाली हैं, जिसको आप सीखने के बाद, देखने के बाद यकीनन आप एक बेहतर एक्सेल एक्सपर्ट बनने वाले हैं। ऑलराइट, सो चलते हैं इस वीडियो के अंदर Auto Filter हम कैसे यूज़ करते हैं उसको मैं आपको सिखाता हूँ। मान लेते हैं कि अगर आप जो है नॉर्मल फिल्टर करते हैं तो आप कैसे करते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर कुछ डेटा का सेट लिया हुआ जहाँ पर मैंने कुछ प्रोडक्ट आईडी लिए हुए हैं, कुछ नेम लिए हुए हैं, कुछ एज लिए हुए हैं, कौन से डिपार्टमेंट में सेलिंग करते हैं। इसके अलावा उन्होंने 2019, 2020, 2021 में टोटल कितनी सेल्स की है और इन तीनों साल की मिलाकर टोटल सेल कितनी हुई, इसका मैंने एक रैंडम डेटा बनाया हुआ है। अब इस डेटा के अंदर अगर आप कोई भी चीज़ फिल्टर करना चाहते हैं, मान लेते हैं कि आप जो है इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट को फिल्टर करना चाहते हैं, तो आप कैसे करेंगे? आप होम टैब के अंदर जाएंगे, सॉर्ट एंड फिल्टर के अंदर जाएंगे और आप फिल्टर के ऊपर क्लिक करके जो भी आप डेटा फिल्टर करना चाहते हैं उसको आप सेलेक्ट करेंगे और आप उसको ओके करेंगे तो आपका जो डेटा है वो फिल्टर होकर आ जाएगा। या फिर इसके अलावा मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो के अंदर सिखाया था कि आप एडवांस फिल्टर का कैसे यूज़ कर सकते हैं। आप एडवांस फिल्टर की हेल्प से आप अपने डेटा को जैसे मर्जी वैसे यूनिक तरीके से आप फिल्टर करके कहीं अगर आप और लोकेशन पर रखना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं। लेकिन इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बिल्कुल नहीं बताने वाला हूँ। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि एक बटन के थ्रू आप फिल्टर कैसे कर सकते हैं। जैसे मान लेते हैं आप जो इस इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट को फिल्टर करना चाहते हैं, ये मैंने दबाया बटन और ये आपका डेटा हो गया फिल्टर। देख रहे हैं आप, शॉर्टकट तरीके में सिंगल क्लिक के थ्रू जो है आप कैसे डेटा को फिल्टर कर सकते हैं। मान लेते हैं जो है मैं यहाँ पर जो है टेस्ट टू के डेटा को फिल्टर करना चाहता हूँ, ये मैंने दबाया बटन, ये आपका टेस्ट टू का डेटा फिल्टर हो गया। देख रहे हैं आप, इंस्टेंट तरीके से सिर्फ एक बटन क्लिक करते ही जो भी आप डेटा फिल्टर करना चाहते हैं वो आप फिल्टर कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपका एक क्वेश्चन उठ सकता है कि सर ये तो जो है एक अल्फ़ाबेट था जिसके बेस पर आपने डेटा को फिल्टर कर दिया, मान लीजिए इसमें आपको जो है नंबर के बेस पर फिल्टर करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मान लेते हैं कि जिसकी एज जो है 25 से ज़्यादा है, मैं उसके डेटा को फिल्टर करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर लिख दूंगा ग्रेटर देन 25, ठीक है। और उसके बाद ये मैंने दबाया बटन, देख रहे हैं आप, जिसकी भी एज 25 से ज़्यादा है उसका डेटा फिल्टर होकर आ चुका है। सो, ये मैं कैसे कर रहा हूँ चलिए मैं आपको सिखाता हूँ।
उसके लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले आपको जो Auto Filter का बटन होता है, ऑप्शन होता है, वो डिफ़ॉल्ट नहीं होता है, आपको उसको जो है ऐड कराना पड़ता है, वो कि जो कि वो हिडन होता है। तो उसके लिए आप कैसे कर सकते हैं, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर जो ये बटन नज़र आ रहा है customise quick access tool bar का, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और यहाँ से मोर कमांड के ऊपर क्लिक करेंगे। मोर कमांड के ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ से जो है क्विक एक्सेस टूल बार के ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं, या फिर जब आप मोर कमांड सेलेक्ट करते हैं तो ये ऑप्शन जो है डिफॉल्टली आ जाता है। उसके बाद आप यहाँ से चूज कमांड फ्रॉम्स के अंदर जाएंगे और यहाँ से ऑल कमांड्स को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर जाकर जो है आप ए बटन प्रेस करेंगे और नीचे चले आएंगे और आप जो है Auto Filter को सर्च करेंगे, देखेंगे कि Auto Filter आपका कहाँ आएगा। जैसे आपका Auto Filter बटन आपको नज़र आ जाए, अब आपको क्या करना है, उसको सिलेक्ट करके यहाँ पर ऐड करा देना है। जैसे ही मैंने यहाँ पर ऑलरेडी ऐड कराया हुआ है, आपको यहाँ पर Auto Filter का बटन नज़र आ जाएगा, आपको उसको सिलेक्ट करके ऐड कर देंगे। और इसके बाद आपको ध्यान रखना होगा कि ये जो Auto Filter का बटन आपने ऐड कराया है ये कौन सी पोजीशन पर आ रहा है। जैसे मेरे यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच, पाँच नंबर पोजीशन पर आ रहा है। हो सकता है आपका जो है छः, आपने कोई और डेटा ऐड कराया तो हो सकता है आपके Auto Filter का बटन जो है छठे, सातवें, आठवें, चौथे, तीसरे किसी भी नंबर पर आ सकता है। तो आपको वो कौन सी पोजीशन पर आ रहा है उसको याद रखना है। इसके बाद मेरे केस में जो आ रहा है वो पाँचवें नंबर पर आ रहा है। तो अब मैं क्या करूँगा, जब मुझे डेटा को फिल्टर करना होगा, जैसे मान लीजिए मुझे इलेक्ट्रॉनिक्स के प्रोडक्ट को फिल्टर करना है, तो आप क्या करेंगे, अपने कीबोर्ड से बटन प्रेस करेंगे ऑल्ट और फाइव। जैसे आप अपने बटन से ऑल्ट और फाइव जो भी आपकी जिस पोजीशन पर आ रहा है उस बटन को प्रेस करेंगे ऑल्ट के साथ में, आपका डेटा फिल्टर हो जाएगा। इसके बाद आप कंट्रोल शिफ्ट एल करेंगे, आपका डेटा फिल्टर हट जाएगा। अगर मान लीजिए आपको कंडीशन के बेस पर फिल्टर लगाना हो, जैसे मान लीजिए यहाँ पर जो है दो हज़ार से ज़्यादा की मुझे अगर सेल करनी हो, तो उसके केस में आप कैसे कर सकते हैं, यहाँ पर आप जो है सिलेक्ट कर सकते हैं ग्रेटर देन टू थाउजेंड और इसके बाद प्रेस करेंगे ऑल्ट फाइव। आप देख सकते हैं कि सेल दो हज़ार इक्कीस के अंदर जितनी भी जो है दो हज़ार से ज़्यादा की सेल हुई है उसका पूरा का पूरा डेटा फिल्टर होकर आ चुका है। सो ये तरीका है जिससे कि आप एडवांस फिल्टर को नहीं बल्कि Auto Filter को और भी इंस्टेंट तरीके से और भी फास्ट तरीके से यूज़ कर सकते हैं, जो कि आपके बहुत काम आने वाला है। ऑलराइट, सो आई होप कि आज की ये जो ट्रिकी वीडियो है वो आपको पसंद आई होगी, आपको समझ में भी आएगा कि Auto Filter कैसे आप यूज़ करते हैं। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप मेरी वीडियोस को लाइक और कमेंट कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि आप जो ये ट्रिक्स सीख रहे हैं और एक्सेल एक्सपर्ट बनने के रास्ते पर चल पड़े हैं, आपके दोस्त, आपके फ्रेंड्स, आपके कलीग्स, आपके रिश्तेदार जो भी हैं वो सीखना चाहते हैं, एक्सेल में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, तो आप ये वीडियोस उनके साथ शेयर करें ताकि आपके साथ साथ वो भी एक एक्सेल एक्सपर्ट बन सकते हैं। मैं मिलूंगा आपसे अपने आगे की आने वाली वीडियोस के अंदर, आपको सिखाऊंगा कुछ अलग, कुछ नया, जिससे कि आप और भी बेहतर बनेंगे। ऑलराइट, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।